प्राचीन मिस्र में यदि किसी के सामने से बिल्ली गुजर जाती थी तो घर के सभी सदस्यों को शौक के लिए अपनी सली आई ब्राउन मुंदवानी पड़ती थी प्राचीन मिस्र में नौकरों को शहर में लिप्त कर दिया जाता था ताकि मदुमक्यों को राजा से दूर रखा जा सके दुनिया की पहली शान्ती संधी का रिकॉर्ड मिसर के पास है मिसर सबसे ज्यादा आबादी वाला मुसलिम देश होने के साथ साथ नौथ अफरिका का सबसे ज्यादा आबादी वाला देश भी है 2017 के अनुसार इसकी आबादी लगबग 9,354,000 है और जिसका आधे से ज्यादा भाग शहरों में रहता है मिसर में दुनिया के कुल पानी का 0.6% है यहाँ की आबादी सबसे ज्यादा नील नदी के किनारे रहती है यहाँ हर साल सिर्फ एक इंच बारिश होती है प्राचीन मिसर में करीब 1,400 देवी देवताओं की पूजा होती थी मिसर की बहुत पुरानी कबरों में टॉयलेट भी पाए गए है मिसर और सुडान के बॉर्डर के पास 2,060 किलिमेटर्स जो जमीन ऐसी है जिस पास 29 अश्रों में से किसी काहप में ही है मिसर का राश्ट्री ये पक्षी चील है सन 1882 में ब्रिटिन ने मिसर को गुलाम बना लिया था फिर 28 फरवरी 1922 को मुश्किल से आजाध हुआ लेकिन इसने खुद को गंड राज 18 जून 1903 को घोशित किया मिसर का सबसे मशूर पिरामिट अपने बनने के 3881 साल बाद तक दुनिया की सबसे उची इमारत थी दुनिया में सबसे ज़्यादा पिरामिट सूडान में है नकी मिसर में शाधियों में अगुठी पहनाने की प्रथक के शुरुवात मिस्र में ही हुई थी। ममी बनाते समय उनका दिल नहीं निकाला जाता था क्यूंकि मिसर के लोग दिल को आत्मा का प्रतीक मानती थे। प्राचीन मिसर में बिल्यों को मारने पर सीधे मौत की सजा मिलती थी। 1346 से 1353 के बीच मिसर में एक महा मारी फैल गई थी जिसमें लगभग 40% बादी मर गई थी। मिसर वह पहला अरब देश हैं जिसने इजरायल से शांती बनाय रखने के शुरुवात की थी। प्राचीन मिसर में लोग मरे हुए इंसानों को पट्टियों में लपेते थी जिने आज हम ममी कहते हैं। एक ममी पर 1.6 किलिमेटर्स एक मायल लंबी पट्टियां मिली है। कुछ ममियों में निकोटिन और कोकिन की थोड़ी मात्रा भी मिली है। प्राचीन मिसर में किसी राजा ने कभी अपने बाल नहीं दिखाए। ये हमीशा अपनी सिर्ग पर कुछ पहनते थे जिसे नेम्स नाम दिया गया। 2015 से पहले तक मिसर के किसी प्रधान मंत्री ने बिना जेल जाए या बिना मरे ओफिस नहीं छोड़ा था। दुनिया का सबसे पुराना गाना जिसमें लिरिक्स थे जो प्यार के बारे में है। वह भी मिसर में ही पाया गया है। ये लगभग 4,300 साल पहले लिखा गया था। प्राचीन मिसर में 30 से 30 दिन के 12 महीने होते थे। आखिर के 5 दिन त्योहार भी मनाये जाते थे ताकि साल के 365 दिन पूरे किये जा सके। इन्होंने घड़ियों का भी अविश्कार कर लिया था। जब 1970 के मद्ध में एक ममी को फ्रांस भेजा गया। तब इसके लिए मिसर ने लीगल पासपोर्ट जारी किया था। प्राचीन मिसर में पुलिस ओफिसल्स, कुत्तुं और लंगूर बंदरों को च्ट्रेनिट करने के कोशिश करते थे ताकि नौपरी में उनकी कुछ सहायता हो सके। कौटा और च्ट्रेबा से चुरी के आसपास मिसर में सबसे ज्यादा ये साई थे लेकिन आज 90% मुसल्मान है। प्राचीन मिसर में तक ये के रूप में पत्थर का इस्तिमाल किया जाता था। एरिटरस्ट थीन्स ने आज से 2200 साल पहले मिसर से बाहर जाई बिना ही धर्ती की परिथी की गर्ना गर्णट की सहायता से कर दी थी। प्राचीन मिसर के लोगों के पास गर्ब चांचने का 70% सही तरीका था। महिला द्वारा खासत है कि बीजों पर प्रिशाप करने के बाद यदि ये भी जंकरेथ हो जाते थे तो समझा वह गर्ब वती थी। टुटाइंखार में प्राचीन मिसर का अकेला ऐसा इनसान था जिसे खड़े लिंग के साथ ममी बनाया गया था। प्राचीन मिसर के फराह पतले होते थे। उनके खुराक में शराब, शहद, बीर, तथब्रड और अधिक चीनी वाले पदार्थ थे। उनमें से कई मधल मेह के शिकार भी थे 31। दुनिया की सबसे पुरानी ड्रेस मिसर में पाई गई है जो 5000 साल पुरानी है। प्राचीन मिसर में अगर कोई बोना पैदा होता था, तो उसको बहुत फुशकस मत माना जाता था, क्योंकि उसका बोनापन उसको आसानी से नौकरी दिला देता था। नौकरी भी ऐसी वैसी नहीं, बल्कि सोने की कारखाने में। मिसर में मेकप करना आवश्यक था। ये लोग सुर्मा का प्रयोग जरूर करती थे। वो मानते थे कि हरा और काला सुर्मा उन्हें सुरे की किरणू, मक्यों तथा हानी कारक संक्रमनों से बचाय रखता था। मिसर के लोग मम्यों को टूर्थपिक के साथ दफनाते थे। माना जाता है कि प्राचीन मिसर के निवासियों ने ही एक तरह की टूर्थपेस्ट की शुरूआद की थी। इसे बनाने में वे बैल के खुरों का पाउडर, जले हुए अंडे की चाल तथा राक के मिश्रण का प्रयोग करती थे। किसी एक रिन में लगबग 529 लोगों को फासी को सजा सुनाने का रिकॉर्ड भी मिसर के पास हुई है। मिसर पर जब फिरौन का शासनकाल था तब वहां की मुद्रादारू हुआ करती थी। प्राचीन मिसर में अंधेपन के इलाज के दोरां सुर्की आँख मरीज के कान में डाली जाती थी। फराओ पेपी आए आई 2246-2152-22C का शासनकाल इतिहास में सबसे लंबे समय तक था 94 साल। जब वे सिर्फ अच्छे साल के थे तभी मिसर की राजा बन गे थे। प्राचीन मिसर में जब कोई मर जाता था तब उसे के चहरे जैसा एक मास्क उसे पहना दिया जाता था ताकि आत्मा को दोबारा शरीर पहचानने में आसानी हो। निपोलियन एक जुलाए 1798 को मिसर गया था लेकिन ये अपने मिशन में काम्याब नहीं हो पाया और तीन साल, दो महिना और एक दिन के बाद 2 सितंबर 1801 को वापिस फ्रांस लोट आया। हिलेरी क्लिंटन जब 2012 में मिसर आई थी तो उस पर भीडने जूते और टमाटर फेंके थे। ऐसा शायद पहली बार हुआ हो जब इतने बड़े नेता को दूसरे देश में इस तरह बेज़त किया गया हो। कर दो कर दो